लखीम पूर खीरी जहां हमारे स्वायोगी वरिश स्वायोगी शबी है दर और हमारे लखीम पूर के स्वायोगी आनंद अगरवाल ने वहाँ का हाल जाना लखिमपूर खिरी में देखा कि क्या चुनावी माहौल है किस तरह से आम आदमी सोच रहा है किस तरह से निता सोच रहे है नमश्कार आप देख रहे है के नियूस मैं हूँ शबी हैदर हाजिर हूँ निकाय पंचायत के साथ केनी उसका कारमा पहुच चुका है लखनव बाराबंकि सीता पूर होते हुए लखिमपूर खिरी यहाँ निकाय पंचायत लगेगी और जनता जनारदन का फैसला होगा जनता का फैसला होगा लखिमपूर खिरी से आप सब का स्वागत करता हूँ लता बाचपई जी परतियाशी है लकीमपूर खीरी से चेर्मेन पत की लेकिन चुनाओ परशार में होने की वज़ा से वो हमारे पास नहीं आ पाई है सीधा सवाल ज्यान बाचपई से लेंगे सर जनता क्यों चुने लता बाचपई को क्योंकि उसका एक राजनीतिक अनुभाव है वो जिस घर से आई है वो राजनीतिक परिवेश उसका वही से प्रारम हुआ हमारे घर के अंदर आई हमसे राजनीत की सिच्छा उसने ली और आज मैं खुले मंच में ये कहना चाहता हूँ कि लता बाचपई शाहे जितना भी संकास करना पड़ा है वो अपने आप पर खरी उतरेगी मैं ज्यान प्रकाद बाचपई जी का केस्ट न्यू चैनल के उपर स्वागत करता हूँ और अभिनेंदन करता हूँ मेरा एक छोटा सा प्रश्च आपका कारिकाल दस वर्ष का आपने बहुत सफलता पुर्वग निभाया उसमें बहुत सा निर्माण कार हुआ लेकिन आपने उसमें पार्किंग के उपर शहर के अंदर कोई ध्यान नहीं दिया गया मैं इसका कारण जानना चाहता हूँ एक पर दूसरा लखीमपुर के अंदर बक्सा मार्केट आज जो कहलाई जाती है वहाँ पर एक कांजी हाउस हुआ करता था उस कांजी हाउस को समेट करके वहाँ पर दुकानों का निर्मार नगरपालका ने टराया तो ये जान्वरों की जो समस्या उत्पन हुई क्यों यह आप पूर में भी रहे दस वरत तक नगरपालका के सेयर में अब फिर आप अपनी पत्रवदू आपकी जो है चेर्मेन पत्र की प्रत्यासी हैं लेकिन हम एक चीज यह कहिना चाहते हैं कि हमने दिखा कहीं छोटा सा यह कोई रिपेरिंग का काम है और रिपेरिंग का काम नहीं होता है लेकिन नई नाली बन जाती है अगर सड़क में कहीं लखीमपुर में इसमें बहुत भेंकर रूप से पहर पसारे हुए है और जहां पर जाम लगती है और जिन जगों पे गुंजाइस है उसमें किसी भी अभी तक के पूर्व चेर्मेनों ने भी ध्यान नहीं दिया है ज्यान दादा प्रकुन को नमर्शकार और सभी को मैं एक सवाल पूशने चाहता हूं पिछले दो चुनाओं आपने यहां पर उन दो लोगे बीच में लेड़े थे जो आज आपके भीरोद में करें हैं एक उमा कटियार जी दूसरे मोहनबाद पेजी क्या को लगता है इनके बगर अब यह तीसरा चुना आप जीत पहले ही आप से क कांजी हाउस तोड़के दुखाने बना चुके थे बोलो तो मैं कोई आरोप उनके उपर या अपने उपर नहीं मानता हूं कि हो सकता है पहरे के अधर चिन यह समझाओ कि कांजी हाउस की जगे पे दुखानों का निर्मार हो जाए एक अची सी मार्केट बन जाए ताकि पा लहरपुर की भीयागर बात करते तो तीन तीन पत उनके पास हैं नगर पारिकापरसद की अध्यच्छ वो हैं पत्नी उनकी सांसद हैं खुद वो विधायक हैं तो उनसे तुणना हमारे कारकाल की आप मत करिए उनको कहीं से भी पैसा न मिले तब भी वो अच्छे खासे पै इसे कह सकते हैं उसने हमको चता हैं चुना हमको चुतर आए लक्षी संभशने संभाव्ब जनता ने में उसका भारिजों की तुदर बहर उसने हमको मौका दिया कोई बिट्दिय है ने गए सकता है अकेला कि हमने चुना जितवाया है चुकि आप दो बार नगरपालका के अध्यक्स रहे हैं और आप सहर की समस्याओं से अध्य तरफ वाकिब होंगे प्रत्य एक सहर की कोई ने कोई पैचान होती है तो आप ने अपने कालकाल में कोई ऐसा प्रजेक्ट सुरू किया जिससे कि लखीमपुर की पैचान पुरे प्रदेश में या देश में बन सके लखीमपुर में विकास बाजू करते हैं हम सबके सबसे बड़ी समस्या है जल भरावा की लखीमपुर में समस्या सबसे बड़ी समस्या मनी जाए लखीम बुर में नाला बन गए सब कुछ बन गया सवाल पूछें सब सवाल हम बता सवाल ही पूछ रहा है आपका नाला बना ये पानी कलेक्शन के लिए जो तालाब आपके समय ते आज भी ददा है उसमें कबजे हो चुके है वो आप समय भी आज भी कबजे चल ले है उन कबज जब तक वो चिन नहीं हटेगी पानी नहीं कलेक्श हो पाएगा पार्किंग हमारी प्राथमिक्ता है हम प्रतेक्श दसा में इस सहर के अंदर पार्किंग की वेउस्था करेंगे इस्थान हमने चिनित कियो हुए है कहां पे पार्किंग बनाई जा सके दो पहिया वाहन की चार पहिया वाहन की सबसे बड़ी एक समस्या है हम दर दवा काने ते बड़े चौराहे तक रिक्से खड़े रहते हैं दोनों तरफ कप्रेल बाजार को जो रास्ता गया है उसके सामने तीन तीन लाइन में लिक्से खड़े रहते हैं अगर जिला प्रसासन चाहाए इस चीज़ के लिए मैं तो धन्यवाद क्या दू जिला प्रसासन को कि अतिक्रमर हटाया जाता है किवल गरीबों के लिए पक्के निर्माड पे आज तक कभी है कि मैं अटाया नहीं गया मैं तो कुझारित करूँगा रिवेदन करूँगा इजादिकारी महोदे से कि जो कि चल रहा है उनका अभियान कुछ दिन पहले चला था तो वो इस पे भी चलाएं कम से कम नाले के अंदर फावड़ा नहीं जा पाता और उसके उपर निर्माड हो जाता है चीज भी बताना चाहूँगा घपरेल बजार के अंदर जो नाला निकला हुआ है पूरे नाले पर दुगानों का निर्माड है यह हमारे कारकार का नहीं है कि 30-40 साल पहले ही उन लोगों ने दुगाने बना रखी है मेरी तो शमता है नहीं बैपरी बंदों को इतना परिशान करने की जहां जहां जल बराव होता है मैं 10 साल तक रहा हमारी टीम तैयार रही हम लोग सता जागरत होके निकले बाहर जहां जहां जल बराव था उसको तत्काल दूर करने का प्रयास किया किन्तु नगर में होत अभी समझ्या है एक सबसे बड़ी जैसे कुड़ा निस्तारण की कोई ऐसा नहीं है उसका उप्योग करके उसका अच्छा निस्तारण हो सके जिसे सड़कों पर जो जेगे जे कत्रित किया जाता है उसे घंड़गी होती है उसके संबन में है दूसरा एक भाईया ने बहुत अच्छा प्रश्रू उठाया था कि सड़क बनती है और उसमें कहीं ने कहीं कुछ दिन पस्चाच कई ने कहीं थोड़ा टुकड़ा टूड़ जाता है या घंड़ा हो जाता है उसका कोई पकी रिपेरिंग नहीं होती है ठीक है कोई मट्टी भरदी वरदी मतलब पकी रिपेरिंग नहीं होती है सड़के हमने बनवाई है इस सहर के अंदर शाहिए वो महले के अंदर हो या मुख्य मार्ग हो आप तुलना कर लीजिए पिछले पांच वर्सों का जितने निर्माड हुए हैं हमारा निर्माड का केवल एक वर्स हमारे काल का पांच वर्सों पर भारी पड़ेगा जहां तक गुरुवत्ता की बात है गुरुवत्ता हमने सुनी चित की है मैं खुज जेए को लेकर ईयो को लेकर निर्माड अस्तल पर जाता हूँ और उसकी गुरुवत्ता चेक कर वाता हूँ जब्धा जब्धान करती हूँ और जो आपका सवाल है कि मैं यहाँ पे अकेली क्यों बैटी हूँ तो मैं आपको और अपनी जन्ता को इसका जवाब देती हूँ कि मैंने बादा साथ समाज में रहके समाजवादी पाइटी की लीडर को के पुरह तर प्रदेश में काम किया है और सर्फ मैं यहाँ नगर निकाय चुनाव लड़ रही हूँ मैं डमी कंडी रेट नहीं हूँ मैं सर्फ कंडी रेट हूँ तो मैं बता देना चाहते हूँ कि मैं जीतूंगी तो मैं ही जन्ता के बीच रहूँगी मैं ही नगर पालिका के कुर्से समालूंगी और मैं ही जन्ता के लिए रोड़ों पे उतरूंगी प्रत्यासी होता है दल और बल से, अभी कुछ समय पहले आप भी दल से ही किसी दल से टिकेट मांग रही थी, तो क्या आप आपके पास दल और धन नहीं रह गया है क्या। और जनता के ही साथ रहती हूँ, जनता के ही साथ काम करूँगी, मैंने दल से मांगा था, मैंने बताया ना, अगर दल के साथ होती, तो शायद मेरी मेनद कम होती, ये सत्य है, और मैंने टिकट मांगा था, क्योंकि मेरा हक था, मैंने बादासा समाजवादी पारटी के अंदर क जबारी होके काम किया है और आप मेरी सीबिया इजाज करा लीजिए एक रुपए का कोई रिस्वत खोरी या दलाली या ठेकेदारी नहीं निकलेगी मैं आपके साथ विस्वास के साथ कहती हूं और इसे तरीके से आपके साथ काम कर दी रहूंगी। आपकी अपनी क्या प्लानिंग है इसके लिए आप क्या करेंगी। आपकी आपकी जाम की समस्या दिन बढ़ती चली जा रही है और आप जाना है कि जाम खासकर उन सड़कों पर रहता है जाम पर इंक्रोश्मेंट किया गया। यहाँ पर हमारे बहुत सारे भाई बंदू ब्यापारी बाई बंदू भी बैठे हैं। अगर उसका आपके पास क्या प्लान है जिससे कि किसी का व्यापार भी हताहत ना हो और यह जाम के समस्या से भी निजात दिलाई जा सके शहर को। व्यापारिक वर्क से समद्दित या जो मार्केट को लेके समस्या उठाई इसी तरीके की समस्या जो हमारी जो कालोनिया और जो महले हैं उसमें जनरली देखने में आया है कि लोग अपने मकान के आगे चार-चार फुट का चबूतरा दोनों तरफ निकाल लेते हैं उसके आगे फिर अपनी बाइक खड़ी कर देते हैं वो 20 फुट की रोड 10 फुट की रह जाती है इसकी तरफ भी आप क्या प्लान उठाने इसके लिए आपके लिए क्या कार सूची है आपके पास कि जो दुकाने दुकानों के आगे चौतरे हैं और जिनके कारण हमाई जाम लगती है तो मैं अपने व्यापारी भाईयों से ये कहूंगी कि जो भी चौतरे एक्ष्णा हैं वो हटवाने मेरा सयोग करेंगे और मैं उनको भी कोई दिक्कत ना हो और जनता को भी कोई समस्या ना हो कोई ऐसा प्रक्रेंट ढून के आपके सामने जरूर लाओंगी और जब की सहमते से में काम करूंगी ताकि हमारे ना व्यापारी हमसे आहत हो ना हमारे जनता हमसे आहत हो के नियूस निकाय पंचाय जलता का फैसला जारी है वक्त हो चला है एक ब्रेक का कहीं मत जाईए ब्रेक के बाद जल्द हाजिस होंगे देखते रहिए के नियूस